कैसे हो डॉक्टर्स? पूरा मन लगा के, दिल लगा के पढ़ाई कर रहे हो ना? सपने को साकार करना है। और वास्तव में सही बात है कि एग्ज़ाम पास आ रहा है तो और मन बढ़ना चाहिए और समर्पण के भाव से लगना चाहिए। लेकिन अभी मैंने आपके सेशन लिए तो आपके कई तरह के क्वेश्चन पढ़ाई के तो हो गए, टॉपर स्टॉक से भी आपको मैसेज मिल गया, आपके एकेडमिक सब बातें हो गई। लेकिन अभी प्रॉब्लम ये आ रही है, आपकी जो एनजाइटी बच्चों की दिखी, कश्मकश भी दुविधा है कि सर क्या वास्तव में neet एक अगस्त को होगी, क्योंकि अभी तक फॉर्म तो नहीं आए। आपका सोचना थोड़ा सा लग रहा है क्वाइट नेचुरल है। वैसे अपने को इसमें ज़्यादा माइंड टाइम एनर्जी नहीं लगानी, तो आपका वो टाइम ज़्यादा वेस्ट नहीं हो, इसलिए आज मैं आपके साथ आए इस बात के लिए कि आखिर neet की डेट क्या होनी चाहिए। उम्मीद कई बार ज़्यादा करना गलत हो जाता है। प्रेडिक्शन कई बार करते कई अलग अलग जगह में। आज मौसम विभाग प्रेडिक्शन करता है कि साहब तेज़ बारिश होगी, जबकि बरसात का मौसम एकदम धूप निकल गई तो क्या करें। आपने प्रेडिक्शन किया कहीं आप जा रहे हो घूमने के लिए, आप मुंबई जा रहे हो, आपने कहा यार मैं तो वहाँ खूब लपक के घूमूंगा, ये करूँगा वो करूँगा, और आप पहुँचे मुंबई, सारी प्लानिंग रह गई धरी हुई, क्यों? वहाँ तो कर्फ्यू लग गया। इसलिए पहले से उम्मीद ज़्यादा नहीं करनी चाहिए। ये पक्की बात है, सब क्यों हो रहा है केवल एक ही कारण है, इस साल आपके जितने भी तरह के चेंजेस हो रहे हैं उसमें मेन है कि जान है तो जहान है इस कोरोना काल में। इसलिए अभी इंतज़ार कर रहे हैं थोड़ा सा कि भाई बच्चों के हिसाब से पंद्रह लाख बच्चे एक साथ बैठेंगे इस एग्ज़ाम में, पूरी व्यवस्था ढंग से हो, उनकी जान सुरक्षा सबसे ऊपर है। ये धीरे धीरे कोरोना का जो कहते हो इंटेंसिटी, संक्रमण कम होता जा रहा है। इंतज़ार कर रहे हैं थोड़ा सा कि और ढंग से ऐसा लगे कि बिल्कुल अब कोई दिक्कत नहीं, कोई अनहोनी घटना नहीं हो सकती, निश्चिंता से एग्ज़ाम को कंडक्ट करें, इसलिए इंतज़ार कर रहे हैं। और इंतज़ार का फल मीठा भी होता है। चलिए फिर भी आपके सामने डिस्कस करते हैं कि प्रेडिक्शन क्या होना चाहिए। तो इसमें पुराना जो अभी रिकॉर्ड है अभी तक, neet ने जब 2019 में कंडक्ट किया अपने एग्ज़ाम के हिसाब से, तब आपकी एजेंसी एनटीए आ गई थी। उससे पहले ए I P M T के नाम से कंडक्ट किया सीबीएसई ने। हम 2019 की बात करते हैं, उस समय 2019 के लिए 2018 के दिसंबर में तो फॉर्म आए थे और उसकी 6 जनवरी लास्ट डेट थी आपके फॉर्म फिलिंग की, यानी लगभग एक महीना हो गया। 2 दिसंबर को फॉर्म आए, 6 जनवरी लास्ट डेट ऑफ फिलिंग। पहले प्रोसेस समझना, एक टाइम लगता है इसके अंदर। आज आप दिन में एक साथ ब्रेकफास्ट, लंच, डिनर साथ नहीं कर सकते, एक बीच का इंटरवल रखना पड़ेगा। तो यहाँ भी स्टेप बाय स्टेप है। तो हम पुराना रिकॉर्ड देखेंगे तो आपको अपने आप लग जाएगा कि आज 15 जून है तो वास्तव में neet की डेट क्या होनी चाहिए, एक एक्सपेक्टेड सिग्निफिकेंट डेट क्या होनी चाहिए, इसलिए इसका नाम ही सेशन का ही रखा है। आज अगर हम देखें कि 15 जून है तो वास्तव में डेट अब क्या हो सकती है, अनुमान लगाते हैं, आपके साथ ही लगाते हैं। चलिए प्रेडिक्शन करते हैं साहब, ये चारों स्टेप सोचते हैं।
आज अगर 15 जून को रिलीज़ होती है तो लगभग एक महीने बाद आपकी last date of form filling होती है, तो क्या हो गया 15 जुलाई। आपस में आप कनेक्टेड हैं। उसके लगभग दो वीक के बाद आपकी ये एडमिट कार्ड डिस्ट्रीब्यूशन डेट आती है, तो क्या हो गया 30 जुलाई। और उसके भी लगभग दो वीक के बाद एग्ज़ाम को कंडक्ट करने की डेट आती है, यानी लगभग 15 अगस्त। तो अगर मैं यहाँ स्टार्ट करता हूँ 15 जून, तो ये होता है आपके लिए 15 जुलाई, ये आपके लिए होता है 30 जुलाई, दो वीक के बाद, और ये आपके फिर दो वीक के बाद, तो लगभग आप कह दीजिए लगभग 15 अगस्त। तो ये तो लग रहा है क्वाइट नेचुरल कि 1 अगस्त से डेट आगे जाने की पूरी संभावना है। अनुमान है ये, निश्चित नहीं है। हो सकता है इस बार इस इंटरवल को हटा दिया जाए, सोचिए सीधे यहाँ से यहाँ आ जाए और एक महीने का गैप कर दें। गैप करते 15 जून से ये 15 जुलाई हुआ और 15 दिन जोड़े और मालूम पड़ा ये 1 अगस्त हो गया। हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है, हर चीज़ पॉसिबल है। लेकिन प्रैक्टिकली अगर हम देखें तो ये डेट हमेशा रखी जाती है। जब भी फॉर्म रिलीज होगा हमेशा ये डेट भी होगी। Last date of form filling हमेशा होगा, कोई भी एग्जाम हो। और सबसे ऊपर अभी भी क्या है, इंतजार क्यों कर रहे हैं, आज तक फॉर्म रिलीज क्यों नहीं हुआ? ये तो हम कह रहे हैं आज रिलीज हो जाए, ये तो हम सोच रहे हैं, लेकिन लग रहा अगर अभी रिलीज नहीं तो एक वीक बाद के रिलीज हुआ, एक वीक बाद यहाँ 7 दिन बढ़े तो बढ़ाते जाओ 7 दिन, और इस चीज को लेके चल रहे हो तो और आगे चला जाएगा, ये 22 अगस्त हो जाएगा। अगर फोर्थ वीक ऑफ जून में हुआ तो ये मान लो अगस्त के लास्ट वीक में चला जाएगा। तो ये पक्की बात है कि अगर ये प्रोसेस के हिसाब से है तो फिर तो हमारा लग रहा है कि 15 अगस्त तक तो अभी हाल उम्मीद कर सकते हैं। उम्मीद कभी ज़्यादा नहीं करनी चाहिए, मैंने आपको शुरू में एग्जाम्पल दिए थे। लेकिन अगर उम्मीद से ज़्यादा मिल जाए तो खुशी की बात है। लेकिन अब ये पक्की बात है, थोड़ा हम रिलैक्स हो सकते हैं, यहाँ प्रेशर नहीं लें, अपनी प्लानिंग में स्मार्टनेस ला सकते हैं, तो कितनी निश्चिंतता रहेगी, रिलैक्स रहेंगे, कूल रहेंगे, बोल्ड रहेंगे। और कहते हैं बोल्डनेस चेंज एवरीथिंग। तो वह फिर अंदर से अपने को तैयार कर लो, प्रोडक्टिव और कंस्ट्रक्टिव पढ़ाई के लिए आगे बढ़ो। जो भी डेट आएगी, दिख रहा है कि यार अपने को समय एक्स्ट्रा मिल सकता है, इसलिए अब आज से मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं बच्चों, बच्चे रहना, आज में जीना, और अब इस पर किसी तरह से कि neet की डेट का वेट करें, इससे अच्छा अपने को अप्रिशिएट करें, मोटिवेट करें, क्योंकि हमें 2021 में मेडिकल कॉलेज जाके सेलिब्रेट करना है। क्योंकि आप अगर अंदर से कमिटमेंट कर लिया है, कहते हैं अगर आपने अंदर से दृढ़ संकल्प कर लिया है तो जो चाहो वहां पहुंच जाओगे, जो चाहो उस राह पे चल रहे हो वो मंजिल आपका इंतजार कर रही है। ये बात भी मैं ऐसे कह सकता हूं ज़िंदगी सफ़र के लिए कई बार ऐसे कहते हैं, ज़िंदगी अजब तेरी परिभाषा है, संवर गई तो जन्नत और बिखर गई तो तमाशा है। बहुत विकल्प है बिखरने के लिए, एक दृढ़ संकल्प बहुत है संवरने के लिए। थोड़ा दृढ़ प्रतिज्ञ हो जाओ, डिटर्मिनेशन ले आओ और फिर देखो ये 2021 आपकी लाइफ का गोल्डन ईयर बन जाएगा। बच्चों, बारी बारी अवसर नहीं आएगा, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ, एलन आपके साथ है। मुझे मालूम है अपना बेस्ट कर रहे हैं, बस थोड़ा सा और पेशेंस रखना। सब्र का फल मीठा होता है बच्चों, इंतजार का फल भी मीठा होता है। आप एफर्ट्स लगा रहे हैं, पक्की बात है, बस मन से और पक्का कर लो। एफर्ट्स लगाने के लिए आप तैयार है तो एलन आपकी मदद कर सकता है। और ये बात भी पक्की, अगर आप एफर्ट्स लगाने के दृढ़ प्रतिज्ञ हैं, दृढ़ हैं, तो कोई आपको जाने से रोक नहीं सकता है। और ये बात भी पक्की है, अगर आप कुछ नहीं करें तो कोई आपको गोदी में उठाकर मेडिकल कॉलेज पहुंचा भी नहीं सकता। क्योंकि आपको ये ध्यान रखना, ये अवसर बारी बार नहीं आएगा, बाद में पछतावा ना हो जाए, यार I could have done that की तुलना में ज़्यादा बेहतर है जिसने इस अपॉर्चुनिटी को फ़ायदे के हिसाब से यूज़ किया। यह अवसर बारी बार नहीं आता है, आई डिड इट सुनना ज़्यादा बेहतर लगता है। साथी न कारवां है, ये तेरा इम्तिहान है। सही बात है ना? साथी न कारवां है, ये तेरा इम्तिहान है, यूं ही चला चल दिल के सहारे, करती है मंजिल। मेडिकल कॉलेज इंतजार कर रहा है आपका, मुस्कुराइए मेरे यार। करती है मंजिल तुझको इशारे, देख कहीं कोई रोक नहीं ले तुझको पुकार के, ओ राही ओ राही ओ राही ओ राही। बच्चों, आपके साथ मैं आज से चलता रहूँगा। आगे आपको किस बात पे मुझसे चर्चा करनी, क्या डिस्कस करना चाहते हो, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना, मैं आपका इंतजार करूंगा। आगे फिर मिलेंगे निश्चित रूप से। Forget the past, forget the rest, do your best to create better tomorrow. अपने अंदर से जो सपना देखा है उसके लिए आज से लेके चलना। अगर दिल से करे टच तो हर सपने होते हैं सच। विजय भव। Thank you very much.